जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज हम लोग नई घटना के साथ यहाँ पे उपस्थित हुए हैं जिसका नाम है रूस यूक्रेन विवाद। आखिर में इतने दिनों से रूस और यूक्रेन के बीच विवाद का क्या कारण रहा है और भारत की इसमें स्थिति क्या है, क्यों इन दोनों के बीच इस तरह की नौबत आई कि जो पहले हमारा दोस्त था आज वो दुश्मन हो गया है। तो इसकी पूरी परिप्रेक्ष्य और इसकी पूरी जानकारी आज हम लोग इस Current Affairs टुडे की क्लास में ले रहे हैं और इसके सारी परिस्थितियों का जायजा इस भी में आपको पता चल जाएगा। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए सबसे बड़ी चीज हम लोग कहाँ चलेंगे, नाटो के ऊपर। जानते हैं कि नाटो आखिर है क्या, क्यों यूक्रेन नाटो की सदस्यता लेना चाहता है और रूस उसको इस सदस्यता से रोक रहा है। इसके पीछे की जो जड़ें हैं उनको जानने की कोशिश करें कि आखिर क्यों ये विवाद हो रहा है। नाटो क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसे उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, यह एक सैन्य संगठन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल 1959 को हुई थी और उसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। मैसेडोनिया 6 फरवरी 2019 को नाटो का 30वां सदस्य बना है। इसका मतलब अगर यूक्रेन नाटो की सदस्यता या मेंबरशिप ले लेता है तो वह उसका 31वां सदस्य बन जाएगा। अब ये नाटो है क्या, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। नाटो एक सैन्य समूह है जिसमें अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे 30 देश शामिल हैं। अब रूस के सामने चुनौती यह है कि उसके कुछ पड़ोसी देश पहले ही नाटो में शामिल हो चुके हैं और ये कौन से ऐसे पड़ोसी देश हैं, उनमें एस्टोनिया है और लातविया जैसे देश हैं जो पहले ही सोवियत संघ का हिस्सा थे, लेकिन उससे अलग होने के बाद आज इन्होंने नाटो की सदस्यता ले ली है। इस वजह से अगर यूक्रेन भी नाटो की सदस्यता ले लेता है तो रूस अपने दुश्मन देशों से चारों तरफ से घिर जाएगा। इसी वजह से रूस यूक्रेन को सदस्यता लेने से लिए रोक रहा है। <clears throat> इसी क्रम में अब अगर यूक्रेन भी नाटो का हिस्सा बन गया तो रूस हर तरफ से अपने दुश्मन देशों से घिर जाएगा, जिसका सबसे ज्यादा फायदा किसको होने वाला है, अमेरिका को होने वाला है। क्यों हो जाएगा? क्योंकि अमेरिका नाटो जैसे देशों को सैन्य सहायता और आर्थिक मदद समय समय पर मुहैया कराता है। अगर यूक्रेन नाटो का सदस्य बन जाता है और रूस भविष्य में उस पर हमला करता है तो समझौते के तहत इस समूह के सभी 30 देश इसमें अपने खिलाफ हमला मानेंगे और यूक्रेन की सैन्य सहायता करेंगे। रूसी क्रांति के नायक व्लादिमीर लेनिन ने एक बार कहा था कि यूक्रेन को खोना रूस के लिए एक शरीर से अपना सिर काट देने जैसा होगा। यही वजह है कि रूस नाटो में यूक्रेन के प्रवेश का विरोध कर रहा है। तो ये मेन वजह है रूस का यूक्रेन के साथ विवाद होने की। और इसी कंडीशन को आगे बढ़ते हुए यूक्रेन के बारे में जानते कि क्या है यूक्रेन। यूक्रेन रूस की पश्चिमी सीमा पर स्थित है। जब 1939 से 1945 के बीच द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान रूस पर हमला किया गया था तो यूक्रेन ही एकमात्र क्षेत्र था जहां से रूस ने अपनी सीमा की रक्षा की थी। ये द्वितीय विश्व युद्ध की बात है। अब अगर यूक्रेन नाटो जैसे देशों के साथ चला गया तो रूस की राजधानी मास्को, बहुत अच्छे से जानिए, रूस की राजधानी मास्को पश्चिम से सिर्फ 640 किलोमीटर की दूरी पर होगी, मगर वर्तमान में यह दूरी कितनी है? 1600 किलोमीटर के आसपास है। यह भी एक वजह है कि रूस यूक्रेन को नाटो की सदस्यता लेने के लिए रोक रहा है। जो ये दूरी है 640 किलोमीटर, ये सदस्यता लेने के बाद हो जाएगी, लेकिन वर्तमान में दूरी कितनी है? 1600 किलोमीटर के आसपास है। भारत की स्थिति जानते हैं, आखिर रूस और यूक्रेन के ऊपर भारत की स्थिति क्या है? रूस और अमेरिका दोनों भारत के लिए महत्वपूर्ण है। कारण क्या है कि रूस हो या अमेरिका हो, इससे भारत के बहुत पुराने संबंध रहे हैं और आने वाले वर्षों में भी जो स्थिति दिखाई दे रही है यहां पे भी संबंध सही नजर आ रहे हैं। तो रूस और अमेरिका भारत की स्थिति को जानते हैं। पहला, भारत अपने सभी 55% हथियार कहां से खरीदता है? रूस से खरीदता है। दूसरी बात जानते हैं, अमेरिका के साथ भारत के संबंध पिछले 10 वर्षों में काफी मजबूत हुए हैं। इसी कंडीशन में यूक्रेन ने एशियाई देशों में सबसे पहला दूतावास कहां खोला था? भारत में फरवरी 1993 में खोला था। वर्तमान में यूक्रेन में लगभग 20,000 भारतीय फंसे हुए हैं, जिनमें से 18,000 मेडिकल के छात्र हैं। तो ये भारत के लिए कई तरह की एक स्थिति है जहां पे भारत किसी भी डिसीजन को लेने से मना कर रहा है। कारण क्या है कि रूस ने अब तक भारत चीन सीमा विवाद पर तटस्थता बनाए हुए है। मतलब भारत चीन पाकिस्तान के जो संबंध रहे हैं, रूस ने अभी तक उस पर कोई भी ऐसा एक्शन नहीं लिया है जो भारत के खिलाफ में हो। इस वजह से भारत ना तो रूस के संबंध में अपने कोई मतदान कर सकता है और ना यूक्रेन के संबंध में वो अपनी कोई प्रतिक्रिया जाहिर कर सकता है। अगर भारत यूक्रेन का समर्थन करता है तो कूटनीतिक रूप से रूस को, बहुत अच्छे से जानिए, रूस को चीन के पक्ष में ले जाएगा। इसीलिए भारत ने अभी तक किसी भी पक्ष में मतदान नहीं किया है और यही स्थिति रूस और यूक्रेन के साथ भी है, क्योंकि रूस भी कभी भी भारत और चाइना के संबंध को लेकर के कोई प्रतिक्रिया नहीं देता है। अब यूक्रेन की अगर बारी आती है तो इसमें भारत को तटस्थता बनाए रखनी पड़ेगी। कारण यह है कि रूस के जो हथियार भारत में आ रहे हैं या अमेरिका से जो भारत के संबंध हैं वो पहले से काफी बेहतर हैं और आने वाले समय में और बेहतर स्थिति में दिखाई देंगे। तो आज Current Affairs टुडे की टॉपिक में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए augastu learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।